नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अगर आपके मन में एक क्वेश्चन आता है कि विधायिका यानी Legislature और न्यायपालिका यानी judiciary, इन दोनों में से कौन बड़ा है या किसके पास ज्यादा पावर है, तो आपने तो ये सुना होगा कि कई बार हाई कोर्ट या Supreme Court किसी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को समन करके अपने पास बुलवा सकते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ऐसा कुछ सुना है कि विधायिका यानी कि Legislature जो है उसने किसी हाई कोर्ट जज को समन करके अपने सामने बुलवा लिया हो और उपस्थित होने के लिए कहा हो? आज मैं आपको एक ऐसा ही मजेदार किस्सा इस लेक्चर में बताने जा रहा हूं। ध्यान से सुनिएगा। ये एक अनोखी बात है जो हमारे इंडिया में, भारत में घटी है और इसका संबंध उत्तर प्रदेश विधानसभा से है। तो हुआ यह था दोस्तों कि विधायिका और न्यायपालिका यानी Legislature और judiciary के बीच टकराव का यह चरमोत्कर्ष था, जब मजबूर होकर उत्तर प्रदेश विधानसभा को दो जजों और एक वकील को हिरासत में सदन के सामने उपस्थित करने का आदेश देना पड़ा था। मामला सदन की अवमानना के लिए दंडित एक सोशलिस्ट कार्यकर्ता केशव सिंह को हाईकोर्ट द्वारा जमानत बेल दिए जाने से उत्पन्न हुआ था। उसका कारण ये था। तब हुआ यह था कि यूपी में कांग्रेस की सरकार थी और विधानसभा ने हाईकोर्ट की इस कार्यवाही को सदन का विशेषाधिकार उल्लंघन माना। जमानत देने वाले दोनों जजों के साथ ही साथ वकीलों को भी हिरासत में सदन के सामने यानी कि विधायिका के सामने उपस्थित होने का आदेश दिया गया। दोनों न्यायमूर्ति ने विधानसभा के इस निर्णय को अलग-अलग याचिकाओं के जरिए ही हाईकोर्ट में चुनौती दी। न्यायिक इतिहास का संभवतः यह पहला मामला दिखाई पड़ता है जिसमें याचिकाकर्ताओं दोनों जजों को छोड़कर हाईकोर्ट के शेष सभी 28 जज मामले को सुनने के लिए एक साथ बैठे और विधानसभा के आदेश के क्रियान्वयन पर रोक लगा दी। उस समय इस टकराव के समाधान के लिए जो प्रधानमंत्री तत्कालीन थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनको भी हस्तक्षेप करना पड़ा था। राष्ट्रपति ने Supreme Court से परामर्श मांगा था और Supreme Court के फैसले के बाद स्थिति और खराब होने से बच सकी थी। सोशलिस्ट पार्टी के गोरखपुर के कार्यकर्ता केशव सिंह ने कांग्रेस विधायक नरसिंह पांडे पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हुए एक पैम्फलेट छपवाकर बांट दिया था। इसका वितरण विधानसभा की लॉबी के प्रवेश द्वार तक किया गया था। विधायक श्री पांडे ने इसे झूठा और अपमानजनक बताते हुए विधानसभा सदस्य के रूप में अपने विशेषाधिकार के हनन का मामला बताया था। विधानसभा की विशेषाधिकार समिति ने केशव सिंह, श्याम नारायण सिंह और हुबलाल दुबे को दोषी मानते हुए 19 ऑफ फरवरी 1964 को सदन के समक्ष उपस्थित होने के लिए निर्देश दिया। इस तारीख को श्याम नारायण सिंह और हुबलाल दुबे उपस्थित तो हुए थे, उन्हें निंदित किया गया, लेकिन केशव सिंह ने गोरखपुर से लखनऊ आने के लिए रेल किराए की व्यवस्था न होने के आधार पर उपस्थिति होने से मना कर दिया। 14 ऑफ मार्च 1964 को उन्हें गिरफ्तार करके सदन के सामने पेश किया गया। तब प्रदेश में श्रीमती सुचेता कृपलानी मुख्यमंत्री थीं और सूबे में कांग्रेस की सरकार थी। स्पीकर थे मदन मोहन वर्मा, जो कि एक काबिल वकील होने के साथ ही संसदीय और संवैधानिक मामलों के गहरे जानकार थे।
उन्होंने पुष्टि के लिए केशव सिंह से नाम पूछा। केशव सिंह ने स्पीकर के सभी सवालों की उपेक्षा की और यहाँ तक कि उनकी ओर पीठ करके खड़े हो गए। सदन की नाराज़गी और उस समय बढ़ गई जब स्पीकर ने केशव सिंह द्वारा उन्हें इलेवेंथ ऑफ़ मार्च 1964 को लिखे एक पत्र की जानकारी दी। इस पत्र में केशव सिंह ने पैम्फलेट में छपे तथ्यों को सही बताते हुए विधानसभा के फैसले को नादिर शाही फरमान और लोकतंत्र की हत्या कह दिया था। इस पत्र को सदन की दूसरी बार अवमानना मानते हुए प्रदेश की मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी ने केशव सिंह के लिए एक सप्ताह के कारावास के दंड का प्रस्ताव पारित किया। सदन की स्वीकृति से 14 मार्च को ही केशव सिंह जेल भेज दिए गए। 18 मार्च तक यह एक सामान्य मामला था, लेकिन 19 मार्च को जब केशव सिंह की सजा पूरी होने में एक दिन बचा था, घटनाक्रम ने देश में हलचल मचा दी। नाइनटीन ऑफ़ मार्च को हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच के न्यायमूर्ति रसीरुल्ला बेग और न्यायमूर्ति जीडी सहगल की खंडपीठ के समक्ष एडवोकेट बी सोलोमन ने हेबियस कॉर्पस याचिका के ज़रिए केशव सिंह को विधानसभा द्वारा सजा देने और जेल भेजने को अधिकार क्षेत्र के बाहर और गैर कानून बताया। उस दिन दो बजे जब याचिका पेश हुई तो याची के वकील के साथ ही सहायक शासकीय वकील जो थे के एन कपूर, वो उपस्थित हुए। सुनवाई एक घंटे बाद तीन बजे तक के लिए नियत की गई थी, लेकिन तब सरकार की ओर से कपूर अथवा अन्य कोई वकील पेश हुआ ही नहीं। बेंच ने कतिपय शर्तों के साथ केशव सिंह को जमानत दे दी। उत्तर प्रदेश विधानसभा ने इस याचिका और जजों के इस अंतरिम निर्णय को सदन की कार्यवाही और उसके विशेषाधिकार में हस्तक्षेप माना। कोर्ट से जमानत होने के बाद भी विधानसभा ने केशव सिंह को जेल में ही रखे जाने का आदेश दिया। विधानसभा के फैसले को कोर्ट में चुनौती देने के लिए केशव सिंह को नोटिस भी जारी किया गया। विधानसभा स्पीकर ने याचिका से जुड़े दोनों जजों और एडवोकेट बी सोलेमन को हिरासत में लेकर सदन के सामने उपस्थित करने का आदेश दे दिया। दोनों जजों ने विधानसभा के इस फैसले को अलग अलग रिट पिटीशन के ज़रिए हाईकोर्ट में ही चुनौती दी। मुख्य न्यायाधीश एम सी देसाई उस समय गोरखपुर में थे। बार के कुछ वरिष्ठ सदस्यों ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में उस समय मौजूद वरिष्ठतम न्यायाधीश न्यायमूर्ति वशिष्ठ भार्गव को गंभीर स्थिति से अवगत कराते हुए कहा कि वे विधानसभा के आदेश के विरुद्ध याचिका प्रस्तुत करने जा रहे हैं। न्यायमूर्ति वशिष्ठ भार्गव का रुख ठंडा था। उन्होंने आशंका व्यक्त की कि विधानसभा उस याचिका को सुनने वाले जजों के लिए भी गिरफ्तारी का वारंट जारी कर सकती है। इसके बाद बार के सदस्यों ने मुख्य न्यायाधीश एम सी देसाई से गोरखपुर में संपर्क किया। उन्हें सुझाव दिया गया कि हाईकोर्ट के सभी जज एक साथ इस याचिका की सुनवाई करें। उस दशा में विधानसभा के लिए सभी जजों की गिरफ्तारी का आदेश देना आसान नहीं होगा। मुख्य न्यायाधीश सीजे एम सी देसाई ने कहा कि वह अपने दो जजों की गिरफ्तारी की इजाज़त नहीं देंगे।
उन्होंने तुरंत ही इलाहाबाद की वापसी और अगले दिन याचिका पर सुनवाई का निर्णय किया। यह भी कहा कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के सभी जज इस पर सुनवाई के लिए एक साथ बैठेंगे। विधानसभा चाहे तो सभी जजों की गिरफ्तारी का आदेश करे। दूसरे दिन मुख्य न्यायाधीश एमसी देसाई की अध्यक्षता में बैठी 28 जजों की बेंच ने न्यायमूर्ति नसीरुल्लाह, न्यायमूर्ति सहगल और इसी प्रकरण से जुड़े एक अन्य याचिका पर सुनवाई की। चीफ जस्टिस की अदालत के काफी बड़े कक्ष के बाद भी इतनी संख्या में जजों का एक कतार में बैठना संभव नहीं था, इसलिए वे दो कतारों में बैठे। Chief standing counsel Shanti Bhushan, जो बाद में कानून मंत्री भी बने थे, ने सरकार के लिए नोटिस प्राप्त किया। अदालत ने उनसे सरकार का पक्ष पूछा। शांति भूषण ने कहा कि फिलहाल उन्हें याचिका का विरोध करने का कोई निर्देश प्राप्त नहीं हुआ है। अदालत ने इसे रिकॉर्ड में लिया और तुरंत ही जजों को तलब करने के विधानसभा के आदेश पर रोक लगा दी। शांति भूषण ने चीफ सेक्रेटरी को अदालत के आदेश की जानकारी दी। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भी इस मामले के समाधान की कोशिश की थी। शांति भूषण से कहा गया कि वे शासकीय पत्र के माध्यम से लखनऊ में गृह सचिव को अदालत के आदेश की जानकारी दें। गृह सचिव को निर्देशित किया गया कि वे कुछ दिन लखनऊ में उपलब्ध न रहें। उद्देश्य था कि कुछ समय में आगे का रास्ता खोजा जा सके। इसके बाद केंद्र सरकार की पहल पर राष्ट्रपति ने संविधान के अनुच्छेद 143 के तहत विवादित बिंदु पर Supreme Court से परामर्श मांगा। Supreme Court में इस मामले में बहस की शुरुआत अटॉर्नी जनरल सी के दफ्तरी ने बहुत ही खुशनुमा अंदाज में इस टिप्पणी से की थी कि उनकी भूमिका संघर्षरत दो चैंपियनों का परिचय देने वाले रेफरी की है। संवैधानिक मामलों के विशेषज्ञ और महाराष्ट्र के एडवोकेट जनरल वरिष्ठ अधिवक्ता एच एम सीरवाई उत्तर प्रदेश विधानसभा की ओर से उपस्थित हुए। उन्होंने अपने सहयोगियों के साथ गर्मियों के अदालती अवकाश में इस केस की जबरदस्त तैयारी की थी। सीरवाई ने कहा कि Supreme Court में उत्तर प्रदेश विधानसभा की ओर से उपस्थिति का आशय यह नहीं समझा जाना चाहिए कि विधानसभा ने अपने विशेषाधिकार Supreme Court को समर्पित कर दिए हैं। तमाम विधिक निर्णयों और संवैधानिक व्यवस्थाओं के हवाले से उन्होंने सर्वोच्च अदालत को अवगत कराया कि विधानसभा के विशेषाधिकार असंदिग्ध हैं। उसकी कार्यवाही और उसकी अवमानना करने वाले व्यक्ति को दंडित करने के फैसले पर हाईकोर्ट को दखल देने का कोई अधिकार नहीं है। भारत के सातवें मुख्य न्यायाधीश सीजेआई न्यायमूर्ति पीवी गजेंद्र गडकर की अगुवाई में सात सदस्यीय संविधान पीठ ने इस मामले में निर्णय दिया कि सदन के विशेषाधिकार का सम्मान किया जाना चाहिए, लेकिन यदि सदन की अवमानना के मामले में किसी याचिका की हाईकोर्ट के जज सुनवाई करते हैं तो इस आधार पर जजों के विरुद्ध कोई कार्यवाही नहीं की जा सकती। Supreme Court के निर्णय के बाद भी यद्यपि विधानसभा इस मत पर अडिग रही कि उसकी कार्यवाही अदालतों के विचार का विषय नहीं हो सकती, लेकिन आगे स्थिति और खराब होने देने से उसने परहेज किया। तो दोस्तों 1964 का ये मामला आपको मैंने आज बताया, जब दो हाईकोर्ट न्यायाधीशों को ही गिरफ्तार करने का आदेश दे दिया गया था और ये विधानसभा की कार्यवाही थी, उत्तर प्रदेश विधानसभा की। मुझे उम्मीद है कि इस महत्वपूर्ण मामले की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आपको ये भी समझ में आया होगा कि विधायिका और न्यायपालिका के टकराव से कैसी खराब स्थिति बन सकती है।
जुड़े रहिए आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए क्या आप हमारी judiciary और Legislature से जुड़े ऐसे ही मजेदार किस्सों को सुनना और जानना चाहते हैं। नमस्कार, जय हिंद।